नमस्कार। The public India में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं Akhil Swami. आज का मूल प्रश्न ये है कि जैसा मीडिया में दिखाया जा रहा है, जैसे चर्चाएँ हो रही हैं कि राहुल गांधी की जो ये यात्रा है, न्याय यात्रा है, भारत जोड़ो न्याय यात्रा है, इसमें क्या राहुल गांधी ने ये एक मिस्टेक की है, गलती की है कि इंडिया गठबंधन के बाकी विपक्षी दलों को अपने साथ लेकर वो नहीं चले हैं और यात्रा शुरू करने से पहले उन्होंने विपक्षी दलों से कोई वार्ता क्यों नहीं की? तो उसका जवाब कांग्रेस की तरफ से यह दिया गया कि हमने सबको निमंत्रण भेजा है और ये यात्रा है और सब इसमें आमंत्रित हैं और सबका स्वागत है। अब इसके पीछे की रणनीति को समझा जाए कि ये कांग्रेस की रणनीति ठीक है या गलत। पहला आप ये देखिए, वेस्ट बंगाल के अंदर एक दुविधा क्रिएट हो जाती अगर उसमें ममता बनर्जी को और लेफ्ट को दोनों को आमंत्रित किया जाता और ये एक संयुक्त रैली होती। अगर ये संयुक्त रैली होती तो वामपंथी वोटर्स को लगता कि इसमें टीएमसी है इसलिए वो शामिल न होते, जो टीएमसी के सपोर्टर्स हैं वो इसमें शामिल न होते क्योंकि उन्हें लगता कि ये वाम दलों की रैली है और एक समस्या पैदा हो जाती है। और आज की तारीख में वेस्ट बंगाल की जो राजनीतिक स्थिति है उसमें यह लगता है कि टीएमसी का वोटर और वाम का वोटर एक साथ नहीं चल सकता और ये उचित है, राजनीतिक कौशल के रूप में उचित है कि वेस्ट बंगाल के अंदर वाम और कांग्रेस एक तरफ लड़े और टीएमसी दूसरी तरफ लड़े, जिससे पहला और दूसरा स्थान ये दोनों दलों के बीच में बटे और तीसरे स्थान पे बीजेपी चली जाए। ये रणनीतिक कुशलता का एक हिसाब था, इसलिए निर्णय लिया गया। जहां जहां से अभी तक राहुल गांधी की यात्रा निकली है, आपने देखा कि उसमें वामपंथ ने जोर शोर से ज्वाइन किया है यात्रा को। आसाम के अंदर आपने लाल झंडे देखे, आपने बिहार के अंदर देखा कि उसमें दीपांकर भट्टाचार्य जी जो सीपीआई एमएल के मुख हैं वो मीटिंग में मौजूद थे और सीपीआई एमएल आप जानते हैं एक मजबूत ताकत है बिहार के अंदर। तो एक तो कारण ये था वेस्ट बंगाल के अंदर दुविधा पैदा होती, अगर ये संयुक्त रैली होती तो वाम से या तो अपना जो समझौता है वो तोड़ना पड़ता या टीएमसी के साथ तोड़ना पड़ता बंगाल के अंदर। बिहार के अंदर जब ये यात्रा प्रवेश किया तो उसके बाद आपने देखा कि नीतीश कुमार ने उसी दिन, जिस दिन बिहार के अंदर राहुल गांधी की ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा एंटर की, उसी दिन नीतीश कुमार ने दोबारा इंडिया गठबंधन का साथ छोड़ के एनडीए गठबंधन में जाने का फैसला किया। अगर ये संयुक्त रैली होती और इसमें जेडीयू भी शामिल होता, आरजेडी भी होता, वामपंथ भी होता, कांग्रेस भी होती और उस समय अगर जनता दल यूनाइटेड धोखा देता और एनडीए में चला जाता तो ये कितना बड़ा आघात होता। लेकिन क्योंकि ये एक संयुक्त रैली नहीं थी, ये कांग्रेस की रैली थी जिसमें बाकी सबको आमंत्रित किया गया था, यहाँ तक कि नीतीश कुमार जी को भी आमंत्रित किया था, जो बताया गया कि नीतीश कुमार जी ने वो आमंत्रण स्वीकार भी कर लिया था और बाद में उन्होंने उचित समझा कि इस यात्रा को ज्वाइन न करें और एनडीए में चले जाएँ। ये कितना बड़ा आघात होता अगर ये स्थिति एक संयुक्त रैली में होती और एक महत्वपूर्ण पार्टनर उसी दिन जिस दिन बिहार के अंदर यात्रा आती और उस दिन पाला बदल लेता। तो मेरे ख्याल से आगे भी ये स्थिति है, उत्तर प्रदेश की स्थिति है, आगे जहां जहां ये यात्रा जाएगी, क्योंकि बहुत ज्यादा रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ पॉलिटिकल फोर्सेस होने की संभावना है। इस बात की भी संभावना है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो छोटे-छोटे घटक दल आज की तारीख में बीजेपी के साथ हैं वो साथ छोड़ें। ये भी संभव है कि बहुत सारे घटक दल जो इंडिया गठबंधन है वो इंडिया का साथ छोड़ें, चाहे वो रणनैतिक रूप से ही एक बनाई गई रणनीति हो। और ऐसी स्थिति में अगर आज सीट शेयरिंग हो गया होता बिहार के अंदर, वेस्ट बंगाल के अंदर और उत्तर प्रदेश के अंदर, तो जब ये यात्रा यहाँ पर आती तो उसके बाद जो नए लोग इसमें ज्वाइन करना चाहते उनके लिए सीटें कहाँ से आती और जो लोग छोड़ के चले जाते उन सीटों का क्या होता। तो मुझे ऐसा लगता है जो कांग्रेस की ये रणनीति थी कि ये जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकले ये कांग्रेस की यात्रा हो और सबको आमंत्रित किया जाए, जो आना चाहे आए, जो ना आना चाहे ना आए। बिहार के अंदर आपने देखा कि वहाँ आरजेडी के भी पदाधिकारी थे, लेफ्ट के थे, सीपीआईएम के थे, सीपीआईएमएल के थे और बाकी घटक दल वहाँ पे मौजूद थे, जिसे एक मैसेज गया कि बिहार के अंदर जो रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ पॉलिटिकल फोर्सेस है, रीअलाइनमेंट हुआ है, उसके तहत ये लोग इंडिया गठबंधन के लिए अब कमिटेड हो गए। चुनाव के पहले हो सकता है कुछ ऐसे लोग जैसे उपेंद्र कुशवाहा हैं, जैसे सहनी साहब हैं, जैसे जीतन राम मांझी हैं, जैसे चिराग पासवान हैं, इनके यहाँ भी कुछ हृदय परिवर्तन हो और ये एनडीए का साथ छोड़ के इंडिया में चले जाएँ। ये भी हो सकता है इंडिया गठबंधन में जो लोग हैं वो भी साथ छोड़कर चले जाएँ। तो इसलिए रणनैतिक कुशलता के रूप में प्रश्न चिन्ह लगाने के बजाय हमको ये सोचना होगा कि जो लोग अभी इंडिया गठबंधन आना चाहते हैं और जो लोग इंडिया गठबंधन छोड़ना चाहते हैं, जो एनडीए का साथ छोड़ना चाहते हैं या एनडीए में आना चाहते हैं, वो जब तक रीऑर्गेनाइजेशन न हो जाए तब तक इसको संयुक्त रैली कहना और सबको आमंत्रित करना और बाद में उनका मुकर जाना इंडिया गठबंधन के लिए बहुत बड़ा शौक होता है, क्योंकि अभी रणनीतिक रूप से जैसे पंजाब की स्थिति है या दिल्ली की स्थिति है, जहाँ जहाँ यात्रा जाएगी, मैं उसके अलावा भी बात कर रहा हूँ, वहाँ पर भी अभी ये स्थिति स्पष्ट नहीं है कि क्या ये राजनीतिक हित में है इंडिया गठबंधन के कि पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस एक दूसरे के विरुद्ध लड़े या सीट का समझौता हो। अगर मान लीजिए निर्णय होता है कि दोनों अलग अलग लड़े, ये उनके लिए उचित है, क्योंकि पंजाब के अंदर दो ही पॉलिटिकल फोर्सेज नंबर एक नंबर दो की हैं आज की तारीख में, जिसमें एक आम आदमी पार्टी है और एक कांग्रेस है। अगर ये ज्वाइंट रैली होती तो वहाँ पे एक सैद्धांतिक प्रश्न उठता और बाकी मीडिया और जो सत्ता पक्ष के लोग हैं प्रश्न उठाते कि आप इंडिया गठबंधन बना लिया, आपने सीट शेयरिंग कर ली और आपस में लड़ रहे हैं पंजाब के अंदर, बाकी जगह तो आप नहीं लड़ रहे। तो इसलिए अगर सामने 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 लड़ना है, पंजाब के अंदर लड़ना है, तो संयुक्त रैली कहकर अपने लिए प्रश्न चिन्ह खड़ा कर लेते। गुजरात के अंदर वही स्थिति है। तो जब तक अच्छा, दूसरा ये एक प्रभाव देखने की आवश्यकता है कि राहुल गांधी की पदयात्रा का रिस्पांस किस स्टेट में किस जगह पे कितना मिल रहा है, जनता के मन पे उनके प्रति जो भाव है वो कितना बदल रहा है। क्योंकि जैसे आपने देखा वेस्ट बंगाल के अंदर बहुत अच्छा रिस्पांस मिला, बिहार के अंदर तो अभूतपूर्व रिस्पांस था। जब आपने देखा वहाँ पर लाखों की भीड़ थी, जितने लोग अंदर थे उतने बाहर थे, खचाखच प्रताप इमरान प्रताप गढ़ी का भी भाषण हुआ, करतल ध्वनि से उसका स्वागत हुआ, कन्हैया कुमार का हुआ, बाकी दीपांकर भट्टाचार्य का हुआ, राहुल गांधी का हुआ। तो रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है कि राहुल गांधी की इस यात्रा का इंपैक्ट कितना हो रहा है और कौन सा ऐसा उपयुक्त कैंडिडेट होगा जो कि वहाँ पे चुनाव को जिता सकता है, जातीय समीकरणों को देखकर और बाकी जो बीजेपी की रणनीति है उसको देखकर। इसीलिए, इसी कारण से ये सारे प्रश्न तो पूछे जाते हैं, ये इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग क्यों नहीं हो रही है, लेकिन ये कोई नहीं पूछने की जहमत उठाता कि महाराष्ट्र के अंदर जो एनडीए गठबंधन है उसके अंदर सीट शेयरिंग क्यों नहीं हो रही, जो उत्तर प्रदेश है वहाँ पर सीट शेयरिंग क्यों नहीं हो रही है। ये प्रश्न कोई एनडीए गठबंधन से नहीं उठाया जाता, क्योंकि बिहार के अंदर बहुत बड़ी समस्या पैदा कर ली है बीजेपी ने अपने लिए कि जहाँ पे वो बहुत सारी सीटें चिराग पासवान को देने में समर्थ थे, उपेंद्र कुशवाहा जी को भी देने में समर्थ थे, सहनी जी को भी देने में समर्थ थे, जीतन राम मांझी को भी देने में समर्थ थे, लेकिन अगर जो सीटें पहले बीजेपी लड़ी है उसको भी छोड़ने में समस्या है, जो सीटें पहले मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट की जेडीयू लड़ी है उसको भी छोड़ने में समस्या है, चिराग पासवान की सीटें भी छोड़ने में समस्या है। तो आखिर बाकी जो घटक हैं उनसे सीट समझौते में कितना बड़ी समस्या पैदा कर ली है एनडीए ने और बीजेपी ने, इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो इसी कारण से न तो इंडिया गठबंधन अपनी सीटों का डिक्लेरेशन कर रहा है और न इसी कारण से एनडीए गठबंधन भी अपनी सीट शेयरिंग को घोषित कर रहा है और अपने कैंडिडेट्स नहीं बता रहा। समाजवादी पार्टी ने अपने जो कैंडिडेट डिसाइड किए हैं उससे ये संदेश मिलता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो मैसेजिंग थी कि जो समाजवादी पार्टी है वो मुसलमानों की और यादवों की पार्टी है, पहली लिस्ट और दूसरी लिस्ट जो आई है समाजवादी पार्टी की, उससे स्पष्ट महसूस होता है कि उसमें दलितों को भी बड़ा अच्छा रिप्रेजेंटेशन मिला है, शाक्यों को भी बहुत अच्छा रिप्रेजेंटेशन मिला है और पटेलों को भी बहुत अच्छा रिप्रेजेंटेशन मिला है। तो केवल जो सीट हैं उसमें अयोध्या के अंदर आप देखें, वहाँ पे जिस प्रकार से जो नौ टाइम के सिटिंग मेंबर असेंबली के मेंबर हैं उनको टिकट मिला है और वहाँ पे बड़ी क्लोज टक्कर होगी, ये देखना है, क्योंकि अयोध्या में होने के बावजूद फैजाबाद की जो सीट है उसमें जो दलित मतदाता हैं, जो पासी समाज से आते हैं, जो समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट और पटेल लोगों को भी और शाक्य कैंडिडेट जो दिया है, डॉक्टर शाक्य को जो टिकट दिया है, उसे ऐसा लगता है कि जो इस बार की एक राजनीतिक समझबूझ की आवश्यकता समाजवादी पार्टी में थी कि अति पिछड़े समाज को और पिछड़े समाज में यादवों के अलावा दूसरे लोगों को सीट देना, जिससे कि एक मैसेजिंग जाए। और इसीलिए जो सीट शेयरिंग का सिद्धांत सामने आया उसमें उन्होंने इंडिया गठबंधन का नाम नहीं लिया, समाजवादी पार्टी का नाम नहीं लिया, बल्कि पीडीए का नाम लिया, पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक या पिछड़ा दलित आधी आबादी। तो ये मैसेजिंग बड़ी क्लियर है, क्योंकि ये बात सब जानते हैं कि आज की तारीख में उत्तर प्रदेश के अंदर अगर धार्मिक ध्रुवीकरण के बाद अगर कोई चीज महत्वपूर्ण है तो वो जातीय धार्मिक ध्रुवीकरण है, जिसमें सवर्ण बीजेपी के साथ हैं और बैकवर्ड जो हैं, जो यादव तो हैं ही समाजवादी पार्टी के साथ, लेकिन जो यादवों के अलावा के बैकवर्ड्स हैं उनके लिए बहुत ओपन स्पेस उनको एनडीए में मिल जाता है, जिसका लाभ उनको मिलता है। तो जिस प्रकार से ये सीटों का बंटवारा समाजवादी पार्टी ने किया है और कांग्रेस को जब सीट आवंटित होंगी या साथ साथ लड़ेंगे, अलग अलग लड़ेंगे, ये भी रणनीतिक रूप से डिसाइड किया जाएगा और जो कैंडिडेट खड़े किए जाएँगे वो भी इसी प्रकार से खड़े किए जाएँगे कि जो अगर अलग अलग चुनाव लड़ते हैं तो ऐसे कैंडिडेट खड़े किए जाएँ जो कि पीडीए के वोट न काटें बल्कि बीजेपी के वोट काटें, जिससे बीजेपी को नुकसान हो, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी का जो अभी तक स्थिति है बहुत ज्यादा क्लियर नहीं है।
कि Bahujan Samaj party third force की तरह चुनाव लड़के ऐसे कैंडिडेट खड़ी करेगी कि समाजवादी पार्टी का नुकसान हो या बीजेपी का नुकसान हो, या ऐसे कैंडिडेट खड़ी करेगी कि जिससे समाजवादी पार्टी का फ़ायदा हो, ये अभी पता नहीं है। लेकिन अगर जिस प्रकार के इंडिकेशंस मिल रहे हैं उससे अगर वो ऐसे कैंडिडेट, तो ये भी रणनीतिक एक सिनेरियो एनालिसिस करने की आवश्यकता है, ये भविष्य की संभावनाओं को देख कर करने की आवश्यकता है कि बहन जी जो निर्णय लेंगी उसके आधार पर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस को और आरएलडी को किस प्रकार के कदम और किस प्रकार का सीट एलोकेशन करना चाहिए, जिससे बहन जी कम से कम अगर ऐसे कैंडिडेट देती हैं जिससे इस पीडीए गठबंधन की या पोजीशन के गठबंधन को नुकसान होने की संभावना हो, उसे कैसे मिनिमाइज किया जाए और जो बहन जी के वोटर्स हैं उसको NDA की तरफ़ जाने के बजाय उसको पीडीए की तरफ़ जोड़ा जाए। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो सारा एक निर्णय हुआ राहुल गांधी का कि वो अकेले कांग्रेस की यात्रा होगी, ये ज्वाइंट रैली नहीं होगी, ज्वाइंट वो नहीं होगा, क्योंकि अभी वो अपनी ताकत को परख रहे हैं। वो ताकत को परख रहे हैं। जैसे पिछली बार यात्रा हुई थी दक्षिण से उत्तर तरफ़ हुई थी, तो आपने देखा तेलंगाना में उसका बहुत तगड़ा प्रभाव पड़ा। तेलंगाना के अंदर जहाँ कांग्रेस जो है तीसरे नंबर की पार्टी थी, वहाँ पे वो सत्ता में आ गई और अच्छी तरह सत्ता में आई। कर्नाटका के अंदर सत्ता में आई, अच्छी तरह सत्ता में आई, लेकिन मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में उसका वो प्रभाव नहीं पड़ा जिसके पड़ने की संभावना थी। तो सीट एलोकेशन और कैंडिडेट्स को खड़े करने और कौन कितनी लोगों को एकत्रित कर सकता है, इसका अंदाजा लगाने के बाद इस बात का अंदाजा लगाना और उत्तर प्रदेश के अंदर क्या इसका रिस्पॉन्स आता है, और उसमें समाजवादी पार्टी सैद्धांतिक रूप से या राजनीतिक रणनीति के तहत उसको ज्वाइन करती है या नहीं करती है, ज्वाइन करेगी तो फिर सीट एलोकेशन करना आसान होगा, नहीं करेगी तो भी सीट एलोकेशन। लेकिन ये रणनीतिक रूप से एक अच्छा निर्णय था जिसमें कांग्रेस ने निर्णय लिया अकेली होगी, जिसमें जो अच्छे अच्छे वक्ता हैं जैसे इमरान प्रताप गढ़ी हो गए, कन्हैया कुमार हो गए, खड़गे साहब तो नहीं गए लेकिन उनका मैसेज पढ़ के सुनाया गया, क्योंकि आज की तारीख में जो पॉलिटिकल फोर्सेस, जो पूरा पूरा हिंदुस्तान का सिनेरियो है वो बिल्कुल पोलराइज्ड है। एक तरफ़ ऐसे लोग हैं जो मोदी जी को चाहते हैं, दिलो जान से चाहते हैं, और एक ऐसा पक्ष है जो नहीं चाहते उनको। पोलराइजेशन बहुत ज्यादा है। लेकिन जिस प्रकार के चंडीगढ़ के इलेक्शन में दिखाई पड़ा और जैसे बताया गया, उससे ऐसा लगता है कि खतरा बड़ा है, चैलेंजेस बहुत बड़े हैं, स्थिति ऐसी है जिसको बहुत मजबूती से उसका सामने करने की आवश्यकता है और जो भी निर्णय लिया जाए वो भावुकता में ना लिया जाए, बल्कि इस आधार पे लिया जाए कि उसका राजनैतिक लाभ हानि क्या होगी। Ultimate objective has to be to win the election, otherwise if they lose this election. अब जैसे हेमंत सोरेन के साथ हो रहा है, जिस प्रकार से लालू यादव जी के साथ हुआ कि जिसकी एक किडनी है केवल, बीमार है, उसको 10 घंटे ऑफिस में बिठाए रखा गया, पता नहीं दवा दी गई कि नहीं दी गई। तेजस्वी यादव को भी 8-10 घंटे कल बिठाया गया और उनके साथ क्या ट्रीटमेंट हुआ। हेमंत सोरेन को भी अफवाहें उड़ाई गई, क्योंकि व्हाट्सएप के माध्यम से अफवाहें उड़ाई जाती हैं कि हेमंत सोरेन नदारद हैं, जबकि हेमंत सोरेन ने कहा था मैं इकतीस तारीख को हाजिर हूंगा और इकतीस तारीख को वो हाजिर हो गए। तो ऐसी स्थिति में आपकी जो संघर्ष है आज की तारीख में, वो इतना महत्वपूर्ण संघर्ष है कि उसमें एक-एक जो राजनीतिक कदम है उसको फूंक फूंक रखने की आवश्यकता है कि बाद में ऐसी स्थिति ना हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि बीजेपी के इंडिया गठबंधन में और इंडिया के बीजेपी गठबंधन में जो अंदर घात लगाए बैठे हैं, और जैसे ही उनको स्थिति राजनीतिक परिवेश में पता चलेगी वो इधर से उधर और उधर से इधर चले जाएंगे। तो आज की तारीख में अभी टिकट को अनाउंस करना, समाजवादी पार्टी ने उन लोगों के ही टिकट अनाउंस किए हैं जिनके बारे में उन्हें पता है, उनके राजनीतिक कुशलता के बारे में पता है, उनकी स्ट्रेंथ और उनके कमिटमेंट के बारे में पता है, लेकिन अभी भी उन्होंने उन सीटों पे उम्मीदवार घोषित नहीं किए हैं जहां पे रीऑर्गेनाइजेशन के बाद हो सकता है अपनी रणनीति को बदलने की आवश्यकता हो। तो अंतोगत्वा ये लगता है कि जो कांग्रेस की रणनीति है अकेले यात्रा निकालने की, क्षेत्र में प्रभाव को देखने की, उसके रिस्पांस को देखने की, लोगों के रुख की कि कौन इधर आता है कौन उधर जाता है। मान लीजिए कल्पना करते हैं कि पंद्रह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सिटिंग जो है बीजेपी के कांग्रेस में आने की संभावना हो और उसकी वजह से पूरे पॉलिटिकल फोर्सेस का यहाँ पे जो स्थिति है बदल जाए, तो ऐसी स्थिति में अगर आप टिकट अनाउंस करते हैं, कैंडिडेट अनाउंस करते हैं, सीट शेयरिंग अनाउंस करते हैं, तो अपने लिए परेशानी ही क्रिएट करेंगी। तो मेरे ख्याल से जो अभी तक रणनीति है वो रणनीति सही है, क्योंकि बीजेपी ने नीतीश कुमार को लेकर बिहार में जो सोचा था उसका नुकसान ही उन्हें हुआ और जो वहां दो तीन लाख नौकरियां मिली उसका लाभ तेजस्वी को मिल रहा है। तेजस्वी जिस प्रकार का रिस्पॉन्स दे रहे हैं और जिस प्रकार से अपनी बातों को कह रहे हैं, उससे लगता है कि तेजस्वी को ज्यादा फायदा मिलने की संभावना है। और वहां पे सीपीआई एमएल दीपांकर भट्टाचार्य जी का होना, लेफ्ट का पूरा सपोर्ट, तो ऐसा लगता है कि जो टोटल वोट बैंक बिहार का है वो दो पार्ट में डिवाइड होगा, जिससे शायद बीजेपी को नीतीश कुमार को लेने से ज्यादा नुकसान हो जाए, बनिस्बत इसके कि नीतीश कुमार को लेने से उन्हें फायदा होगा। अगले दस दिन पंद्रह दिन बिहार की राजनीति में बहुत महत्वपूर्ण होंगे, हिंदुस्तान की राजनीति में बहुत महत्वपूर्ण होंगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अभी तक की जो स्थिति है उसमें केवल शतरंज की चाल की तरह इसको देखने की आवश्यकता है, कौन कैसा मूव कर रहा है, और उसके बाद ही हम निर्णय ले पाएंगे कि किसने रणनीतिक कुशलता का परिचय दिया है और किसने मूर्खता की है। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।